मैं SUNILJEE KHANTI BIHARI, शुद्ध भारतीय, बिहार के समस्त दसवीं वर्ग में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के लिए एक बेहद ही उपयोगी श्रृंखला प्रस्तुत कर रहा हूँ और ये लेक्चर सीरीज आपके लिए अत्यंत उपयोगी होगा। लेकिन सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि आप मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर ले, कमेंट करें, लाइक करें और बेल आइकन बटन दबाएँ ताकि आपको जब जब मैं वीडियो लेक्चर सीरीज अपलोड करूँ आपको जानकारी मिलता चले। आइए दसवीं के विषय के तहत सबसे पहला विषय मैं लेता हूँ अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र में पहला चैप्टर है अर्थव्यवस्था और इसके विकास का इतिहास। इसमें जो पहली जानकारी अपेक्षित है वो है उपनिवेश। उपनिवेश किसको कहते हैं? जब कोई समृद्धशाली शक्तिशाली देश किसी अन्य देश के आर्थिक और व्यवसायिक कार्यों का नियंत्रण और निर्देशन अपने हाथों में ले ले, अपने हित के लिए करने लगे, तो उस स्थिति में जिस देश का शोषण किया जाता है उसको हम लोग उपनिवेश के रूप में जानते हैं, उसको उपनिवेश कहते हैं। जैसे भारत 200 से 250 वर्षों तक ब्रिटिश का उपनिवेश बना रहा, ब्रिटेन का उपनिवेश बना रहा, ब्रिटेन मालोमाल हुआ और भारत कंगाल हो गया, सब आदमी जानते हैं, जिसके ही कारण भारत को ब्रिटेन से आजादी की लंबी लड़ाई भी लड़नी पड़ी। अब आता है दूसरा, अर्थव्यवस्था क्या है? अर्थव्यवस्था क्या है? तो सामान्य भाषाओं में, भाषा में हम लोग ये कहते हैं कि सभी आर्थिक क्रियाओं के योग को अर्थव्यवस्था कहते हैं। जितनी भी क्रिया है जिससे आय की प्राप्ति होती है उसको अर्थव्यवस्था कहते हैं। अर्थव्यवस्था कहते हैं कि जैसे सब्जी बेचना हुआ, कोई डॉक्टर चिकित्सा करता है उससे आमदनी प्राप्त करते हैं, वो नो, कोई सरकारी नौकरी करते हैं, कोई निजी क्षेत्र में नौकरी करते हैं, कोई जमीन का खरीद बिक्री क्रय विक्रय करते हैं, कोई कपड़ा बेचते हैं, कोई होटल में काम करते हैं। समस्त जितने भी कार्य जहाँ से आमदनी की प्राप्ति होती है वो अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आता है। अब आइए अर्थव्यवस्था का ढांचा क्या है। अर्थव्यवस्था को मूल रूप से हम लोग तीन ढांचे में बांटे हैं, एक प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र के तहत आता है कृषि और कृषि से संबंधित। इसी के अंतर्गत पशुपालन, मत्स्य पालन, वन से संबंधित कार्य जिससे आय की प्राप्ति होती है, ये प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आता है। द्वितीय क्षेत्र में आता है उद्योग से संबंधित, उद्योग से संबंधित द्वितीय क्षेत्र। और तृतीय क्षेत्र जो आजकल तेजी से बढ़ रहा है उसको हम लोग सेवा क्षेत्र कहते हैं, सेवा क्षेत्र कहते हैं, सेवा क्षेत्र कहते हैं और ये तृतीय क्षेत्र के तहत आता है। तृतीय क्षेत्र के तहत सेवा क्षेत्र दिन दुगुना रात चौगुना आजकल आगे बढ़ रहा है। जिस समय भारत स्वतंत्र हुआ था उसमें प्राथमिक क्षेत्र का सबसे ज्यादा महत्व था, लेकिन आजकल सेवा क्षेत्र लगभग 60% के आसपास समग्र आर्थिक गतिविधि में भारत में योगदान दे रहा है। अब आइए अर्थव्यवस्था के प्रकार। अर्थव्यवस्था को तीन प्रकार में विभाजित किया गया है। पहला, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था ऐसी अर्थव्यवस्था को कहते हैं जिसके अंतर्गत उत्पादन के साधन का स्वामित्व निजी व्यक्ति या निजी संस्था के हाथों में रहता है, जैसा कि उदाहरण के रूप में अमेरिका, जापान। दूसरा, समाजवादी अर्थव्यवस्था है। इसके तहत उत्पादन का के साधन पर स्वामित्व सरकार का होता है, संचालन भी सरकार करती है, जैसे कि क्यूबा, इसका सबसे अच्छा उदाहरण आप मान सकते हैं। लेकिन अधिकांश देश अब मिश्रित अर्थव्यवस्था की ओर बढ़ रही है, जहाँ पूंजीवादी और समाजवादी दोनों तरह की व्यवस्थाएँ चलती रहती, दोनों तरह की व्यवस्थाएँ अस्तित्व में रहती है, जहाँ पर सरकार भी अपना काम करती है और निजी व्यक्ति भी अपना काम करते हैं। दोनों अपने अपने काम में स्वतंत्र रूप से अपनी आर्थिक गतिविधियों में कार्यरत रहते हैं। और खास करके भारतीय अर्थव्यवस्था को मिश्रित अर्थव्यवस्था के रूप में ही वर्गीकृत किया जा सकता है। अगला आइए, जो जानकारी आपको चाहिए वो एक महत्वपूर्ण जानकारी है, सतत विकास किसको कहते हैं। ध्यान रखिएगा, सतत शब्द बना है, इसकी अंग्रेजी शब्दावली होती है सस्टेनेबल। यदि आपने सस्टेनेबल ना भी समझा तो कोई बात नहीं, कंटिन्यूअस आप समझते होंगे, ऐसा विकास जो लगातार जारी रहे और ये नहीं कि अभी बड़ी तेजी से विकास हुआ फिर बाद में रुक जाए। ध्यान रखिएगा, ऐसा विकास का मॉडल जिसमें भावी पीढ़ी को भी ध्यान रखा जाए, ये नहीं कि हम अभी इतनी तेजी से विकास करें कि कल को भावी पीढ़ी का भविष्य चौपट हो जाए, उजड़ जाए, तो वो सतत विकास के अंतर्गत नहीं आता है। संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि ऐसा विकास जो लगातार जारी रहे और भावी पीढ़ी को ध्यान में रख करके किया गया हो। इसमें ध्यान रखिएगा कि वुंडलैंड आयोग ने सतत विकास के बारे में यह कहा था कि विकास की वह प्रक्रिया, विकास की वह प्रक्रिया जिसमें भावी पीढ़ी को बिना नुकसान पहुंचाए, उनकी क्षमताओं और योग्यताओं से बिना समझौता किए हुए यदि हम विकास करते हैं तो उसको हम कहेंगे सतत विकास। एक और शब्द आता है, ध्यान रखिएगा, उसको हम लोग कहते हैं सम्यक विकास। अंग्रेजी में इसका शब्द है इंक्लूसिव ग्रोथ। सम्यक विकास, ध्यान रखिएगा कि सभी क्षेत्र और सभी वर्गों का विकास इस मॉडल में समाहित होता है। मान लीजिए कि यदि आपने विकास किया जिसमें समाज का सब वर्ग उसका लाभ नहीं उठा सका, तो ध्यान रखिएगा यह सम्यक विकास नहीं होगा। समाज का सभी वर्ग, चाहे गरीब हो, अमीर हो, मध्यम वर्ग हो, सभी यदि विकास में शामिल होते हैं, उससे लाभान्वित होते हैं, तो उस स्थिति में हम उसको सम्यक विकास कहेंगे, इंक्लूसिव ग्रोथ कहते हैं। अब आइए अगली जो जानकारी आपको चाहिए कि आर्थिक नियोजन, आर्थिक नियोजन ध्यान रखिएगा, नियोजन का अंग्रेजी शब्दावली होता है प्लानिंग।
प्रत्येक राष्ट्र की अपनी अपनी प्राथमिकताएँ होती हैं। किसी की प्राथमिकता भूख होती है, सबसे पहले भूख मिटाना है को यदि कोई देश भूखा रहेगा तो सबसे पहले उसका ध्यान रहेगा कि भूख, और कोई देश ऐसा होता है जिसकी प्राथमिकता होती है स्वास्थ्य पर, तो ध्यान रखिएगा राष्ट्र के प्राथमिकता के अनुसार संसाधन का विकासात्मक क्रियाओं का जो हम प्रयोग करते हैं उसको उसको ही हम लोग आर्थिक नियोजन कहते हैं। ध्यान रखिएगा हर देश की प्राथमिकता अलग अलग है। आज अमेरिका की प्राथमिकता वो नहीं है जो भारत की प्राथमिकता है, भारत की प्राथमिकता वो नहीं है जो पाकिस्तान की प्राथमिकता है। हर देश की प्राथमिकता उसकी अलग अलग है। वो वहां की सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक स्थिति के अनुसार वो देश अपना तय करता है। अब आइए, एक बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द आता है योजना आयोग। हालांकि अभी वर्तमान में योजना आयोग का अस्तित्व समाप्त कर दिया गया है, इसके स्थान पर नीति आयोग बनाया गया है, लेकिन फिर भी चूंकि आपके पुस्तक में दिया हुआ है इसलिए योजना आयोग के बारे में जानिए। योजना आयोग का गठन किया गया था 15 मार्च 1950 को। इसके अध्यक्ष पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री हुआ करते थे, लेकिन इसको समाप्त करके खास करके मोदी सरकार के, के अधीन में नीति आयोग बना दिया। लेकिन कमोबेश नीति आयोग का भी काम वही है जो योजना आयोग का हुआ करता था। योजना आयोग का काम था खास करके पंचवर्षीय योजना का निर्माण करना। और ध्यान रखिएगा, भारत जब आजाद हुआ था तो भारत को विकास के लिए पंचवर्षीय योजना का निर्माण किया गया था, जो कि रूस सोवियत संघ से लिया गया था। और पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन तक चलाई गई थी। और योजना आयोग के पदेन अध्यक्ष भरे प्रधानमंत्री होते थे, लेकिन इनका देखरेख की महत्वपूर्ण जिम्मेवारी इनके उपाध्यक्ष के हाथ में रहती थी। लेकिन उससे भी एक और महत्वपूर्ण संस्था आती है जिसको राष्ट्रीय विकास परिषद कहते हैं, अंग्रेजी में इसको नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल कहते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन ध्यान रखिएगा 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था और 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को किया गया था। और इसको भारत का सुपर कैबिनेट भी कहते हैं। इसके भी पदेन अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं, ध्यान रखिएगा। लेकिन इसमें मुख्यमंत्री भी शामिल होते हैं, ताकि कल को कोई मुख्यमंत्री ये ना कह सके कि हमारे साथ अन्याय किया गया है, हमारे साथ गलत किया गया है। इसलिए ध्यान रखिएगा कि किसी भी पंचवर्षीय योजना की पूर्ण स्वीकृति राष्ट्रीय विकास परिषद से ही मिलती है। और यही कारण है कि इसमें प्रत्येक राज्य के मुख्यमंत्री को भी इसमें शामिल किया गया है। अगला आइए, एक शब्द इसको कहते हैं बार्टर सिस्टम। हिंदी इसकी शब्दावली है वस्तु विनिमय प्रणाली। ध्यान रखिएगा, प्राचीन काल में जब मुद्रा नहीं था तो उस स्थिति में वस्तुओं के लेन देन की प्रणाली में वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी। इस ये बना है वस्तु और विनिमय। एक वस्तु दिया जाता था और दूसरा वस्तु लिया जाता था। ध्यान रखिएगा, ऋग्वैदिक काल में गाय ही मुद्रा की इकाई थी। गाय दे करके लोग चावल लेते थे, गाय दे करके लोग दूसरा वस्तु लेते थे। इस तरह से ध्यान रखिएगा कि उस उस समय जो प्रणाली चलती थी, वित्तीय प्रणाली, उसको हम लोग वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। लेकिन ये अर्थव्यवस्था पिछली अर्थव्यवस्था का संकेत था, अब तो शायद किसी भी देश में ऐसा चलन नहीं है। अब आइए मुद्रा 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 क्रय विक्रय का साधन है। ध्यान रखिएगा कि मुद्रा से वस्तु और सेवा को हम लोग प्राप्त करते हैं, तो मुद्रा वस्तु और सेवा का विनिमय का साधन है। इसके बाद आइए अब मुद्रा विनिमय की भी अलग-अलग प्रणालियाँ विकसित हो चुकी हैं। जैसे आइए एटीएम, एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक टेलर मशीन। ध्यान रखिएगा कि प्लास्टिक का एक कार्ड होता है और जिसके माध्यम से हम एटीएम केंद्र से पैसा निकालने की सुविधा रहती है। इसको बिना बैंकर का भी बैंक कहते हैं। जब इच्छा हो हम एटीएम में प्रवेश किए, प्लास्टिक कार्ड डाले, पिन नंबर डाले और जितनी हमको पैसा की चाहिए हम उतनी पैसा निकाल लेते हैं। एक शब्द आता है उसको कहते हैं डेबिट कार्ड। डेबिट कार्ड ध्यान रखिए, अब तो ATM card cum debit card साथ साथ ही होता है। ये भी प्लास्टिक कार्ड ही है और एटीएम कार्ड के साथ ही इसको दिया जाता है। आपका बैंक में जितनी जमा राशि है आपकी, उसका आप एटीएम से निकाल सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं। इसीलिए उसको डेबिट कार्ड कहा गया है कि आपके जमा धन में। लेकिन एक और प्लास्टिक कार्ड आता है जो मुद्रा का बड़ा ही शक्तिशाली माध्यम आजकल बना हुआ है, उसको कहते हैं क्रेडिट कार्ड। ध्यान रखिएगा कि जब बैंक किसी ग्राहक पर विश्वास करती है तो उसको एक दूसरा प्लास्टिक कार्ड देती है जिसमें बैंक अपने तरफ से कुछ उधार पैसे भी उसको देती है और वो उधार उस पैसे का इस्तेमाल अपने व्यक्तिगत उपयोग के लिए वो ग्राहक कर सकता है। बाद में बैंक को उसको इंटरेस्ट के साथ चुकाना पड़ता है। कई बैंक तो ऐसे हैं कि 45 दिन के अंदर यदि आप उसको वापस कर देते हैं तो उस पर कोई इंटरेस्ट नहीं लेती है। अगला शब्दावली है वो महत्वपूर्ण शब्दावली है, ध्यान रखिएगा, इसकी अवधारणा आपको स्पष्ट होनी चाहिए। वो है राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम। तो इसका सामान्य भाषा में जान लीजिए कि एक वर्ष की अवधि में देश के उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवा का मूल्य राष्ट्रीय आय कहलाता है। सेवा अर्थात की नौकरी, जिसमें तमाम तरह की गतिविधियाँ आती है, निजी क्षेत्र में, सरकारी क्षेत्र में, कोई प्रोफेशनल्स हैं, वो सब सेवा क्षेत्र में आते हैं और वस्तु, इन सबसे होने वाली आमदनी को यदि हम एक जगह जोड़ दें तो राष्ट्रीय आय कहलाता है। लेकिन वहीं पर एक और आपकी शब्दावली आती है, एक और इकोनॉमिक टर्म टर्म आता है, ध्यान रखिएगा, उसको कहते हैं प्रति व्यक्ति आय। प्रति व्यक्ति आय में सामान्य भाषा में, टूटी फूटी भाषा में हम इसको कह सकते हैं कि कुल राष्ट्रीय आय को कुल जनसंख्या से भाग दे दे तो वो प्रति व्यक्ति आय कहलाएगा।
जिस देश का प्रति व्यक्ति आय ज़्यादा है, वो विकसित देश माना जाता है, और जिस देश की प्रति व्यक्ति आय कम है, वो विकासशील देश माना जाता है या पिछड़ा देश माना जाता है। वही क्राइटेरिया हम राज्य में भी लगा सकते हैं। अगला आइए, जो टर्म है, शब्दावली है, आर्थिक शब्दावली है, इस पर भी आपकी अवधारणा बिल्कुल स्पष्ट रहना चाहिए। ध्यान रखिएगा, मानव विकास सूचकांक, human development index, short form में इसको एसडीआई से भी हम लोग प्रकट करते हैं। एचडी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स तीन गतिविधियों का एक समग्र इंडेक्स है। इसमें आता है पहला कि जीवन आशा सूचकांक, दूसरा शिक्षा प्राप्ति सूचकांक, तीसरा जीवन स्तर सूचकांक। ध्यान रखिएगा, इन तीनों को एकत्रित करके और तब यह बनाया गया सूचकांक है। यह सूचकांक संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा महबूब उल हक के निर्देशन में तैयार किया गया था। 2004 में जब आया था तो नॉर्वे इसमें प्रथम स्थान प्राप्त किया था। आइए अगला जो टर्म है वो है राष्ट्रीय मानव विकास report, national human development report. UNDP के रिपोर्ट के तर्ज पर भारत ने भारत ने मानव विकास रिपोर्ट जारी किया था। मानव ने विकास रिपोर्ट जारी किया था और जिसमें उसने राज्य की इसी क्राइटेरिया पर उसने रैंकिंग की थी, रैंकिंग की थी और इसीलिए उसको कहा गया नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। अब एक शब्द जो बहुत महत्वपूर्ण है वो आपको टेंथ से लेकर के और कंपटीशन तक इसकी उपयोगिता है, ध्यान रखिएगा। उसको अंग्रेजी में कहते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, हिंदी में कहते हैं आधारिक संरचना। जितनी भी देश की आर्थिक विकास के लिए सहायक तत्व हैं, चाहे बिजली हो, परिवहन हो, संचार हो, बैंक हो, स्कूल हो, कॉलेज हो, अस्पताल हो, रोड हो, जितनी भी चीज है, परिवहन के जितने भी हैं, ये सभी चीज को हम लोग आधारिक संरचना के अंतर्गत आते हैं। ध्यान रखिएगा, विकसित देश का आधारिक संरचना विकसित होता है, इसीलिए वो विकसित देश होता है। गरीब देश की आधारिक संरचना कमजोर होती है, इसलिए अब अधिकांश देश अपने आधारिक संरचना को मजबूत करने के पीछे ध्यान दे रहे हैं। अब एक प्रश्न आपको खास करके वर्णनात्मक प्रश्न में पूछ सकता है, डिस्क्रिप्टिव प्रश्न में पूछ सकता है कि बिहार के आर्थिक पिछड़ेपन का कारण क्या है। चार पांच कारण मुख्य रूप से आप जाने। पहला कारण यह है कि बढ़ती जनसंख्या, बिहार की जनसंख्या स्वाभाविक है कि भारत में तीसरे स्थान पर है और इसकी जनसंख्या दिन ब दिन बढ़ते जा रही है और जनसंख्या का बोझ बिहार के भौगोलिक क्षेत्र पर पड़ता जा रहा है और इसके पिछड़ने का बहुत बड़ा कारण है। दूसरा जो सबसे महत्वपूर्ण कारण है कि कमोबेश हर वर्ष बिहार में बाढ़ आता है। जैसा कि हम जानते हैं कि बिहार की सीमा नेपाल देश से सटी हुई है और नेपाल की प्रायः नदियाँ का प्रवाह बिहार से होकर के गुजरता है, जिसके कारण क्या होता है कि खास करके बारिश के मौसम में बाँध टूट जाता है और फिर बाढ़ आ जाती है। ऐसा देखा गया है जो उत्तर बिहार बाढ़ से पीड़ित रहता है, हर वर्ष पीड़ित होता है, रोड टूट जाता है, स्कूल टूट जाते हैं, कॉलेज टूट जाते हैं, अस्पताल टूट जाते हैं, जिसके कारण बिहार के समस्त आर्थिक संसाधन का एक बहुत बड़ा संसाधन बाढ़ से निपटने में लग जाता है। इसके बाद आइए आर्थिक आर्थिक आधारिक संरचना का अभाव। बिहार आधारिक संरचना में भी पिछड़ा हुआ है। अभी भी बिहार में बिजली की स्थिति हालाँकि इधर सुधरी है, लेकिन फिर भी अभी स्थिति वैसी नहीं है जैसे विकसित देश में है। संचार, परिवहन और खास करके शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था की का स्तर उतना ऊँचा नहीं है जितना विकसित राज्यों का है या विकसित देशों का होता है। फिर आइए विधि व्यवस्था में कुछ कमजोरी होना। तो विधि व्यवस्था ध्यान रखिएगा, उद्योग तभी आता है किसी राज्य में जबकि वहाँ का विधि व्यवस्था विकसित हो। और बिहार की विधि व्यवस्था लॉ एंड ऑर्डर जिसको कहते हैं, उसमें तमाम तरह की खामियाँ हैं। इसके कारण कोई उद्योग बिहार की तरफ़ नहीं आना चाहता है, खास करके बड़े बड़े उद्योगपति वो गुजरात, महाराष्ट्र की तरफ़ जाना चाहते हैं और विदेशी पूंजी निवेश बिहार की तरफ़ तो शायद अपना मुँह भी नहीं करते हैं या बिहार की तरफ़ नहीं आना चाहते हैं। उसका प्रमुख कारण है बिहार की विधि व्यवस्था का उच्च स्तरीय न होना। औद्योगिक पिछड़ापन ये भी एक बहुत बड़ा कारण है। ध्यान रखिएगा, उद्योग के मामले में बिहार आगे नहीं है जैसा गुजरात और महाराष्ट्र है, चूँकि बिहार में बिजली की कमी है, औद्योगिक व्यवस्था नहीं है और यहाँ पर विधि व्यवस्था के डर के कारण बड़े बड़े उद्योग अपना उद्योग नहीं स्थापित करना चाहते हैं, जबकि वही उद्योग में बिहार के लोग दूसरे प्रदेश में जाकर के काम करते हैं। तो कुल मिलाकर के हम ये कह सकते हैं कि बढ़ती जनसंख्या, प्रत्येक वर्ष बाढ़ का आना, आधारिक संरचना का अभाव, औद्योगिक पिछड़ापन और विधि व्यवस्था स्तरीय न होना बिहार के पिछड़ेपन का कारण है। अब बिहार के पिछड़ेपन को दूर हम कैसे कर सकते हैं, ये भी आपको डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन में पूछ सकता है, तो ध्यान रखिएगा। सबसे पहला जो बिहार के पिछड़ेपन दूर करने के लिए पहला जो कोशिश होनी चाहिए वो है बाढ़ पर नियंत्रण। जब तक हम बाढ़ पर नियंत्रण न करेंगे तो बिहार का, बिहार को हम विकसित बनाने में शायद या तो देर होगा या नहीं बना पाएँगे। कारण क्या है कि हर वर्ष बाढ़ आती है और बिहार को आर्थिक पिछड़ेपन के दलदल में धकेल देती है। प्रत्येक वर्ष बाढ़ आती है जिससे रोड टूट जाता है, स्कूल टूट जाता है, अस्पताल टूट जाते हैं और जिससे शिक्षा व्यवस्था, स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा जाते हैं, लोग के कृषि फ़सल बर्बाद हो जाते हैं। इसलिए ध्यान रखिएगा, दूर जब तक हम इसको दूर नहीं करेंगे, बिहार को विकसित नहीं कर पाएँगे। आइए आधारिक संरचना का विकास, खास करके ध्यान रखिएगा कि बिजली, परिवहन संचार, बैंक, स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, इन सब में जब तक हम विकास नहीं करेंगे, हाँ विकास हो रहा है, इसमें कोई दो मत नहीं, लेकिन अभी और भी विकास की ज़रूरत है। तीसरा, उद्योग का विकास। हम कैसे बाहरी उद्योगपति को बिहार के तरफ़ आकर्षित करें, इसके लिए हमको ध्यान देना होगा। फिर ध्यान रखिएगा, अंत में स्वच्छ और ईमानदार प्रशासन। जब तक भ्रष्टाचार है, स्वाभाविक है कि बाहर के उद्योगपति विदेशी पूंजी निवेश नहीं यहाँ आना चाहेंगे, वो यहाँ पूंजी निवेश नहीं करना चाहेंगे, विदेशी पूंजीपति यहाँ नहीं आना चाहेंगे। ध्यान रखिएगा, इसके लिए स्वच्छ और ईमानदार प्रशासन चाहिए। अब आता है एक और आर्थिक शब्दावली जिसकी अवधारणा आपको बिल्कुल स्पष्ट होनी चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, आईने के समान होना चाहिए, कि आईने में प्रतिबिंब के समान वो स्पष्ट होना चाहिए। पॉवर्टी लाइन, जिसको हम लोग कहते हैं गरीबी रेखा। ध्यान रखिएगा कि ये एक ऐसा आर्थिक रेखा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, ये कोई ये काल्पनिक रेखा है जो अनुभव के आधार पर बनाई गई है कि खास करके योजना आयोग के अनुसार कि जिस व्यक्ति जो कि गाँव में रहते हैं, यदि उनका प्रतिदिन 2400 कैलोरी भोजन से संबंधित ऊर्जा यदि उनको प्राप्त नहीं होती है, या शहरी क्षेत्र के अधीन रहने वाले यदि उनको 2100 कैलोरी ऊर्जा भोजन से नहीं प्राप्त होती है, तो वो गरीबी रेखा से नीचे माने जाएँगे। इसके लिए एक शब्द आता है BPL, below poverty line, BPL. ध्यान रखिएगा, बीपीएल से जितने भी नीचे हैं या बीपीएल में शामिल जितने भी व्यक्ति हैं, उनको सरकार विशेष तरह की सुविधाएँ देती है। और एपीएल को कहते हैं एबव पॉवर्टी लाइन, सरकार उनको उतनी सुविधा नहीं देती है जितनी कि बीपीएल वाले को देती है। ध्यान रखिएगा, अंत में जो आपके लिए एक अति महत्वपूर्ण, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट जो शब्दावली है, उसको हम लोग कहते हैं मनरेगा।
मनरेगा, पहले इसका नाम था NREGA. NREGA national rural employment guarantee act. बाद में इसमें महात्मा गांधी के जन्मदिन पर महात्मा शब्द जोड़ दिया गया, जिससे यह शब्द बदल करके मनरेगा हो गया। ध्यान रखिएगा कि ग्रामीण मजदूर को सौ दिन के लिए रोजगार देने के लिए ये एक राष्ट्रीय योजना चलाई गई थी, इसी का नाम दिया गया है मनरेगा। ये खास करके गरीब लोगों के लिए एक रामबाण की तरह काम कर रहा है। एक एक इस, इसके खास करके गरीबी रेखा के जो नीचे व्यक्ति हैं उनके लिए ये एक अमोघ अस्त्र के रूप में सरकार ने इसका इस्तेमाल किया है। इससे गरीबी दूर करने में काफी लाभ मिला है। और इस तरह से आपका प्रथम चैप्टर का जो लेक्चर सीरीज है वो यही समाप्त होता है। मैं सुनील जी आपसे विदा लेता हूं और पुनः आपसे आग्रह करता हूं कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल आइकन बटन दबावें। और फिर ध्यान रखिएगा, आगे जाकर के आपको इस पर प्रश्न ऑब्जेक्टिव।